स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। तो CSIR central leather research institute में वैकेंसी आई है डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट पे। आप यहाँ ऑफिशियल वेबसाइट पे देख सकते हैं। यहाँ पे technical assistant grade three one and two, technician one grade two and junior Hindi translator की पोस्ट है। इस पे डिटेल्ड वीडियो पूरी नोटिफिकेशन के साथ हमने बना दिया है। अगर आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके ज़रूर देखिएगा। आज इस वीडियो में हम लोग स्टेप बाय स्टेप रजिस्ट्रेशन से लेके कंप्लीट आपके फॉर्म फिलअप का प्रोसेस देखेंगे, जिससे कि आप मोबाइल फ़ोन से अपना फॉर्म फिलअप कर पाएँ। इसीलिए हम वीडियो भी मोबाइल से रिकॉर्ड कर रहे हैं कि आप लोग इजीली अपने ही मोबाइल फ़ोन से फॉर्म फिलअप कर पाएँ। तो वीडियो पूरा देखिएगा। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे आपको जो भी आप, आपके लिए जॉब अप्रेंटिसशिप आती है उसका फॉर्म भरने का वीडियो, उसकी डिटेल, जब उसके रिजल्ट आ रहे हो, उसका एडमिट कार्ड आ रहा हो, मेरिट लिस्ट आ रही हो, साथ ही साथ आईटीआई से जुड़ी हर तरह की आपकी जो स्टडी की वीडियोज़ हैं आपको इस चैनल पे मिलती रहती हैं। प्लेलिस्ट आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। ये है कंप्लीट नोटिफिकेशन। अगर आप आईटीआई पास आउट हैं तो उसके लिए, साथ ही साथ ऐसे और भी नोटिफिकेशन है। ये तीनों नोटिफिकेशन आप लोग फॉर्म भरने से पहले डाउनलोड करके ज़रूर पढ़ लीजिएगा। आइए चलते हैं हम लोग फॉर्म फिलअप वाले प्रोसेस पे। जो फॉर्म फिलअप का लिंक है वो हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जिससे आप आसानी से जाके उसी लिंक से फॉर्म फिलअप कर सकें। अब यहाँ आप देख लीजिएगा, आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर, अगर जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। टेक्नीशियन वन ग्रेड टू के लिए अगर कर रहे हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। टेक्निकल असिस्टेंट के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो चलिए यहाँ पे टेक्नीशियन का फॉर्म फिलअप करके देखते हैं, जिसमें योग्यता जो मांगी गई वो आईटीआई मांगी गई, अट्ठारह ट्रेड इसमें टोटल एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। यहाँ पे आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से ऑनलाइन एप्लीकेशन का स्टार्ट डेट देखिए इक्कीस इक्कीस मई लिखा है, जो कि आज है, तो अभी हम आपको अप्लाई करके बता रहे हैं। क्लोजिंग डेट बीस जून होगी, उससे पहले आपको कर लेना है अप्लाई। न्यू रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको सबसे पहले एडवर्टाइजमेंट नंबर सेलेक्ट करना है। तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए कि आप किस पे अप्लाई कर रहे हैं, जो आपका यहाँ ट्रेड हो, जैसे फिटर है, मशीनिस्ट है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, केमिकल प्लांट है, स्विंग टेक्नोलॉजी, इस तरह से आप देख सकते हैं, कोपा है, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, ड्राफ्टमैन, मेसन, तो जो जिसमें आप एलिजिबल हो वो आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा। ठीक है, क्लिक करने के बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको पता ही, आईटीआई अगर आप पास आउट हैं, टेंथ में आपका फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स है, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं, फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ठीक है, कैटेगरी यहाँ पे आपको चूज़ करनी है, जनरल, ईडब्ल्यूएस एंड ओबीसी की यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस लगने वाली है, एससी एंड एसटी की यहाँ पे कोई फीस नहीं लगेगी। ठीक है, कैटेगरी आपको अपनी चूज़ कर लेनी, देन यहाँ पे आपको अपना टाइटल आप क्या लिखते हैं वो चूज़ करना है, नेम, ईमेल कंफर्म करना है, ईमेल, पासवर्ड, पासवर्ड जो आपको डालना है एट करेक्टर का डालना है, एक इसमें नंबर भी होना चाहिए, एक अपर केस होना चाहिए, एक स्पेशल करेक्टर भी होना चाहिए, एक लोअर केस होना चाहिए। थोड़ा पासवर्ड आपको स्ट्रॉन्ग रखना है। फिलअप कर लेते हैं डिटेल यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने फिलअप कर दिया है। अभी जैसे आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। आपकी एक रजिस्ट्रेशन आईडी आ गई। ठीक है, अब यही आईडी एंड पासवर्ड जो आपकी आई, इस आईडी को हम यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं। ठीक, इसी आईडी और पासवर्ड से अब क्या करना है, आपको लॉगिन करना है। तो यहाँ पे नीचे आएंगे आप, देखिए लॉगिन का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको अपनी रजिस्ट्रेशन आईडी डालनी है, देन आपको अपना पासवर्ड फिलअप करना है।
फिलअप करके आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखेंगे लॉगिन आपका यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। लॉगिन हो गया। अब आपको इतनी चीज़ें फिलअप करनी, personal detail, then educational detail, experience अगर कुछ है तो वो डिटेल, अदर डिटेल्स है, देन फिर फाइनल सबमिशन है। आपका फ़ी पेमेंट भी यहाँ पे रहेगा। फ़ी पेमेंट कैसे करना है वो भी हम आपको बताएंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने कैटेगरी चूज की है जिनमें फ़ी एक्सेप्टेड है, जिससे कि आपको यहाँ पे हम बता सकें। बाकी फ़ी पेमेंट का हम पूरा प्रोसेस आपको बता देंगे। तो सबसे पहले आपको अपनी फ़ोटो एंड सिग्नेचर अटैच करनी, यहाँ पे अपलोड करनी है। तो आप उसकी फ़ाइल रखिएगा जेपीजी या जेपीजी फॉर्मेट में, एंड उसको यहाँ पे ईजिली आप अपलोड कर पाएंगे। फ़ोटो सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है फादर या हस्बैंड नेम, तो आप फादर नेम डालना चाहें फादर्स नेम यहाँ फिलअप करना है, then mother's name, date of birth, अपना gender, marital status, mobile number आपको यहाँ पे डालना है, फिर करस्पॉन्डेंस एड्रेस डालना है। अगर परमानेंट और ये दोनों सेम है तो आपको यहाँ पे टिक कर देना है, और टिक करने के बाद आपको सेव करना है डिटेल को, देन नेक्स्ट पे जाना है। फिलअप कर लेते हैं, आप लोग भी इस तरह फिलअप कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको पूरी डिटेल अपनी फिलअप कर देनी है, आधार नंबर से लेके सब कुछ। इन सब में आप क्या करिएगा, एज रिलैक्सेशन अगर आप क्लेम कर रहे हैं तो उसको यस करिएगा, अगर नहीं क्लेम कर रहे हैं तो उसको नो कर दीजिएगा, ठीक है। मान लीजिए आपकी एज ज़्यादा है, आपको फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन क्लेम करना है तो आप यस कर सकते हैं, अदरवाइज आप नो कर सकते हैं। ये करने के बाद आप सेव डिटेल करके नेक्स्ट पेज पे जाएंगे। अब जैसे आप नेक्स्ट पेज पे आएंगे, अगला आएगा आपका एजुकेशनल डिटेल। एजुकेशनल डिटेल में यहाँ देखिए लेबल आएगा, लेबल पे आपको क्लिक करना है। पहले आपको टेंथ इक्विवेलेंट जो आपने किया वो आपको फिलअप करना है। देन यहाँ पे देखेंगे नेम ऑफ एग्जाम या डिग्री पूछ रहा है, ठीक है। तो नेम ऑफ एग्जाम या डिग्री में आप चाहें तो हाई स्कूल डाल सकते हैं, आप चाहें तो मैट्रिकुलेशन डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम हाई स्कूल डाल देते हैं। देन यहाँ पे आप पूछे सब्जेक्ट पूछेगा, तो आप चाहें सब्जेक्ट के सारे नाम लिख सकते हैं, या आप जो भी अगर आपका साइंस स्ट्रीम रहा हो तो आप यहाँ पे साइंस भी लिख सकते हैं, ठीक है। बोर्ड या यूनिवर्सिटी में आपका जिस बोर्ड से हो, सपोज करें मेरा अगर यूपी बोर्ड से है तो मैं यहाँ पे यूपी बोर्ड लिख दूंगा, आपका जिस बोर्ड से होगा लिखेंगे आप। आपका ईयर ऑफ पासिंग लिखना है यहाँ पे, ठीक है। ईयर ऑफ पासिंग बाद आपका परसेंटेज कितना रहा, यहाँ पे देखिए परसेंटेज मार्क्स पूछ रहा है तो seventy eight point eight three ये लिख देंगे। सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे मांग रहा है, वो सर्टिफिकेट नंबर आप यहाँ पे अपना ज़रूर इंटर कर दीजिएगा। अब यहाँ पे आपको इसका जो सर्टिफिकेट है हाई स्कूल का और मार्कशीट है वो दोनों अपलोड करना पड़ेगा, तो उसको आप ज़रूर अपलोड कीजिएगा। उसके बाद फिर आपको दूसरी डिग्री ऐड करनी है। यहाँ पे अपलोड हो गया। अब फिर से आप क्या करेंगे, सेव डिटेल पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। जैसे आप सेव डिटेल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए सेव एजुकेशनल डिटेल, ठीक। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपकी एजुकेशनल डिटेल जो है ये सेव हो जाएगी, ठीक। अब ये सेव हो गई। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अभी आपको ITI भी अपना ऐड करना है जो आपने सेव किया। अब इसी में आप क्या करेंगे, यहाँ पे आपका ITI या जो भी ट्वेल्थ आप ऐड करना चाहें वो आप ऐड कर सकते हैं। अब नेम ऑफ एग्जाम या डिग्री में आप चाहें तो यहाँ ITI लिख सकते हैं, ठीक। यहाँ पे सब्जेक्ट पूछेगा तो आप अपना ट्रेड डाल दीजिएगा। देन यहाँ बोर्ड या यूनिवर्सिटी तो आप इसमें एनसीवीटी डालिएगा जो भी आपका रहे, ठीक है। ईयर ऑफ पासिंग आपका जो आए आप वो यहाँ पे फिलअप करेंगे। मार्क्स आपने कितना ऑब्टेन किया वो आपको यहाँ पे डालना है। ठीक, वो डालने के बाद अब फिर से आपको यहाँ क्या करना है, अपना सर्टिफिकेट और अपनी मार्कशीट को यहाँ पे अपलोड कर देना है। अपलोड करके फिर से आप क्या करेंगे, सेव एजुकेशनल डिटेल पे क्लिक करेंगे, देन फिर नीचे आ जाएंगे। अब आप करेंगे सेव डिटेल पे क्लिक, फिर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज पे, कर लेते हैं। अब यहाँ पे आप देखेंगे आपका दोनों एजुकेशन ऐड हो गया। अब यहाँ पे फिर से आप सेव पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे फिर आपको नेक्स्ट पेज पे चलना है। अब नेक्स्ट पेज आपका देखिए क्या आता है, एक्सपीरियंस का डिटेल। अब अगर आपके पास कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे फिलअप करेंगे। देखिए जो टेंथ पास कैंडिडेट हैं उन्हें अगर थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस है तो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अगर आपने आईटीआई किया है तो विदाउट एक्सपीरियंस आप फिलअप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे नो कर देते हैं। आपका अगर कोई एक्सपीरियंस होगा तो आप यस कीजिएगा। देन टोटल एक्सपीरियंस कितने साल, कितने महीने और कितने दिन का है, आप सी एस आई आर सर्वेंट हैं प्रेजेंट में या नहीं, ये सारी चीज़ें यस या नो आपको करनी है। अगर यस करते हैं तो उसका फिर आपको डिटेल देना होगा। सेव डिटेल पे फिर से क्लिक करना है, यहाँ पे आप कर दीजिए नो, ठीक है। सेव डिटेल पे क्लिक कर देंगे। जैसे सेव डिटेल हो गई फिर आप क्या करेंगे, नेक्स्ट पेज पे चलेंगे। अगला पेज देखिए आता है आपका यहाँ पे, जब कंप्लीट आप कर लिए, ओके। कुछ आपकी अगर प्रोफेशनल अचीवमेंट्स हैं तो आप यहाँ पे दे सकते हैं अगर रही हो तो, ये मैंडेटरी नहीं, ध्यान दीजिएगा। जैसे आपने कोई रिसर्च किया हो ईयरली, कुछ आपने जर्नल पब्लिश किए हो, कुछ भी आप किए हो तो आप उस चीज़ को यहाँ पे दे सकते हैं। टॉप फाइव आपका कोई पब्लिकेशन रहा हो वो आप यहाँ पे दे सकते हैं। अगर कुछ भी नहीं है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे पेटेंट का ईयर जो आपने कोई पेटेंट कराया प्रोजेक्ट, वो सब यहाँ पे दे सकते हैं। अगर वो ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ एक चीज़ और पूछा जाएगा आपसे, have you been outside India, आप कभी इंडिया के बाहर गए हैं तो आप नो कर दीजिएगा, नहीं गए हैं तो। साथ में फिर यहाँ और जो भी चीज़ स्टार लगी उसे आपको देना, अदरवाइज़ केस में आप यहाँ पे सेव डिटेल कर सकते हैं और सेव डिटेल करके आप डायरेक्ट नेक्स्ट पे जा सकते हैं। नेक्स्ट पेज पे चले जाइए। नेक्स्ट पे देखिए जैसे आप आएंगे अब आता है अदर डिटेल्स। अदर में है आपका पेमेंट एंड रेफरेंस का डिटेल, ठीक है। अगर आपका कोई पेमेंट आपने जो किया है उसका डिटेल देना है, उसके बारे में बात करेंगे आगे। अदर डिटेल में देखिए पूछा जा रहा है अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आप कितने टाइम में इसे ज्वाइन कर सकते हैं, कितने मंथ में, तो आप यहाँ पे दे दीजिए अगर हम सेलेक्ट होते हैं तो एक महीने में हम ज्वाइन कर लेंगे। वेदर एनी प्रोसिक्यूशन, आपके खिलाफ कोई एफ आई आर वगैरह या कोई केस तो नहीं, नहीं है। Are you under any bond या कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन, अगर आप कहीं जॉब कर रहे हैं किसी ऑटोनोमस बॉडी, पी एस यू या सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट, तो आप उसको यस या नो करिएगा, ठीक। देन फिर आप सेव डिटेल और इसके बाद आप क्या करेंगे, नेक्स्ट पेज पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप नेक्स्ट पेज पे आएंगे, अब यहाँ पे आप देखिए क्या आ गया, फाइनल सबमिशन आ गया, ठीक है। फाइनल सबमिशन के केस में क्या है, आप कंप्लीट अपना इसको चेकअप कर लीजिए, I agree पे क्लिक कर लीजिए। I agree जैसे आप करेंगे यहाँ पे प्रिंट एक प्रीव्यू का ऑप्शन आएगा, फिर आएगा फाइनल सबमिट का ऑप्शन। तो आप चाहें तो पहले प्रिंट प्रीव्यू ले सकते हैं। प्रीव्यू के बाद आप एप्लीकेशन को सबमिट कर सकते हैं। उससे पहले एक चीज़ और यहाँ पे देख लेते हैं कि जो आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन तो आपने कर लिया, रजिस्ट्रेशन के बाद एप्लीकेशन फ़ी का एक अलग से ऑप्शन है, क्योंकि आप जैसे वहाँ एप्लीकेशन फ़ी पे क्लिक करेंगे तो आपसे चालान नंबर और सब कुछ मांगेगा। तो आप रजिस्ट्रेशन जब कर लीजिए, आप लॉग आउट करके रखिए, या उससे पहले आप चाहें तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन फ़ी का ऑप्शन है, इसका पूरा प्रोसेस आप देखेंगे तो आप यहाँ से पहले फ़ी पेमेंट कर लीजिए, उसका जो चालान नंबर एंड डिटेल है, डेट है, इवन उसका जो पीडीएफ है वो आपको क्या करना होगा, वो आपको वहाँ ले जाके अपलोड करना होगा, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे सौ रुपये फ़ीस है, S C S T P W D women and C S I R employee का कोई फ़ीस यहाँ पे नहीं लग रहा है। तो ये फ़ीस पूरा आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे आप एस बी आई कलेक्ट के एक पेज पे पहुँच जाएंगे। इसको आप चाहें तो पूरा डाउनलोड करके इसका देख सकते हैं, ठीक है। ये एस बी आई कलेक्ट के आप पेज पे पहुँच जाएंगे। यहाँ आना है आपको, यहाँ पे करना है प्रोसीड, ठीक। जैसे आप प्रोसीड करेंगे यहाँ पे आपको कॉर्पोरेट या इंस्टीट्यूशन में आपको सेलेक्ट करना है तमिलनाडु, ठीक है, गो कर देना है। जैसे आप गो पे करके देखें यहाँ सेंट्रल लेदर इंस्टीट्यूट पहले से आ गया। यहाँ आपको कैटेगरी अपनी चूज कर लेनी है, ठीक है, जिसमें भी आप कर रहे हैं अप्लाई, वो सारी कैटेगरी चूज करने के बाद आपको अप्लाई करना है। पूरा प्रोसेस का हम आपको पीडीएफ दिखा देते हैं। देखिए आप जैसे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप स्टेट में सेलेक्ट करते हैं तमिलनाडु, ठीक। तमिलनाडु सेलेक्ट करने के बाद आप नीचे देखिए तमिलनाडु जैसे आप सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है अपना जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ी दो हज़ार इक्कीस बाईस आपको सेलेक्ट करना है। देन यहाँ पे अपना एप्लीकेशन अप्लीकेंट्स का जो है वो नाम डालना है, ठीक है। पोस्ट कोड जो आपकी है वो आपको डालना है। यहाँ पे अमाउंट आपको फिलअप करना है। ये फिलअप करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे कुछ डिटेल मांगी जाएगी, date of birth, mobile number, आपका ईमेल आईडी, देन ये कोड इंटर करके आपको क्या करना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे इस तरह का पेज आपके सामने ओपन होगा, उस पर आपको कंफर्म पे क्लिक करना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद इतने सारे ऑप्शन आपके पास आ जाएंगे, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, जिससे भी आप करना चाहें, नेट बैंकिंग से या यूपीआई से आप पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। पेमेंट करने के बाद कुछ इस तरह की आपकी फ़ीस की जो रसीद है वो जनरेट होगी, ठीक। इस फ़ी रसीद को क्या करना आपको, इसका एक पीडीएफ आपको सेव कर लेना है। ये पीडीएफ फाइल आपको वहाँ पे अपलोड करनी पड़ेगी। साथ ही इसका यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एसबीआई कलेक्ट का नंबर है, ये नंबर आपको वहाँ फ़ी पेमेंट के टाइम पे फिलअप करना पड़ेगा। सब आपका जब सही रहेगा तो आपको क्या करना है, I agree पे क्लिक करना है, देन आपको फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप फाइनल सबमिट पे क्लिक करेंगे देखेंगे यहाँ आएगा success your application submitted successfully, ठीक। फीस पेमेंट का हमने आपको प्रोसेस बता दिया, वैसे आप कर लीजिएगा। अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा। आपसे नहीं फ़ी पेमेंट हो पाएगी, आप अपना लॉगिन डिटेल हमको मेल करेंगे, हम आपकी फ़ीस पेमेंट कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा उसमें। अब यहाँ पे जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे for interview may take out the print out. आप अगर शॉर्टलिस्ट होंगे तो आपको इन एप्लीकेशन का प्रिंट आउट अपने पास रखना होगा, इसकी हार्ड कॉपी आपको नहीं सेंड करनी है। यहाँ पे आप क्लिक करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म का पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरह से आपका एप्लीकेशन फॉर्म का पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिएगा और इसको अपने पास सुरक्षित आप रख लीजिएगा। कोशिश करिए इन सब चीज़ों को आप अपने गूगल ड्राइव में रख लिया करिए। कई बार आप बोलते हैं सर डिलीट हो गया, फ़ोन फॉर्मेट हो गया, गूगल ड्राइव में आप रखेंगे तो कभी भी आपका फ़ोन फॉर्मेट हो कुछ भी हो, आप अगर अपना जीमेल लॉगिन कर लेंगे तो आपको सारी चीज़ें एज इट इज़ आपको एटलीस्ट मिल जाएंगी। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। आप अपना फॉर्म मोबाइल फ़ोन से अप्लाई कर पाएंगे। कोई भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा एंड फॉर्म जरूर फिलअप कीजिए, वैकेंसी अच्छी है। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में, बने रहिएगा चैनल पे। Thank you very much.